बात करते हैं जो मुख्य खेत है जिसमें हम धान की फसल की रोपाई करने जा रहे हैं, तो उसमें हमें क्या-क्या सावधानियां बरतनी है। सबसे पहले हमें करना है कि अपने खेत की जो मेड़बंदी है उसको मजबूत कर लें, चारों तरफ की मेड़ों को दुरुस्त कर लें, यानी कोई उसमें छेद ना हो या कटी फटी ना हो, जिससे कि वर्षा का जल अधिक से अधिक उसमें संचित हो या जल की कोई हानि ना हो। अब आपको करना ये है कि यदि आपके यहाँ बारिश हो गई है तो अच्छी बात है, यदि बारिश नहीं हुई है और आप धान लगाना चाहते हैं तो उसमें आप सिंचाई करें और 6 से 8 सेंटीमीटर पानी अपने खेत में खड़ा कर लें और इसके बाद इसमें लेह बनाएं या पडलिंग करना कहते हैं इसको। इसके लिए आप जो खड़ा पानी है उसमें दो बार, कम से कम दो बार आप हल चलाएं, देसी हल हो या मिट्टी पलट हल हो, हैरो हो, कल्टीवेटर हो, पडलर हो, यानी जो भी यंत्र आपके पास उपलब्ध हो उससे दो बार उसमें जुताई करें। आप देखेंगे कि आपकी मिट्टी मुलायम हो गई, उसमें लेप बन गई या लेह बन जाती है। किसान भाइयों, इसी समय जब आप खेत की जुताई कर रहे हैं पानी में, उसी समय हमें उर्वरकों का भी प्रयोग करना होता है और उर्वरक की मात्रा आप मिट्टी की जांच के आधार पर डालें और जिन किसान भाइयों ने मिट्टी की जांच नहीं करवाई है वो जो उर्वरकों की संस्तुत मात्रा है उसका प्रयोग करें।